उधर दूसरी तरफ गौरी अपनी अदाओं से शिकर को फसाने में लगी हुई थी। उसने शिकर से कहा कि उसे इस बात का अफसोसे की शिकर एक इनसान नहीं है। अगर वो इनसान होता तो वो उसी से शादी करती। फिर उसने कहा कि अगर तुम सानिया को इतना चाहते हो तो फिर मुझे कितना प्यार मिलेगा। लेकिन मुझे तो लगता है कि वो सिधार्थ के साथ मिलकर तुमें गेस्टाउस से भगाने में लगी हुई है। वैसे तुमने मुझे अभी तक बताया भी नहीं कि तुम गेस्टाउस में किस मकसद चाये हो। शिकर वैसे तो गौरी का दिवाना था लेकिन वो अपना मकसद छुपा कर रखना चाहता था उसने गौरी को सोच समझ कर जवाब दिया और कहा कि मैं मैं तो बस तुम्हारे पीछे यहां चला है और वो दुनों मेरे साथ चलिया है शिद्धारत और सानिया से तो मैं यूही नहीं पढ़ सकता हूँ ले इसका मतलब ये था कि उसे कुछ और दिनों तक मशक्कत करनी पड़े ही उसने गौरी से कहा कि अगर वो चाहे तो गौरी को लगबग हर वो चीज़ दिला सकता है जो गौरी चाहती है उसने गौरी से ये भी कहा कि अगर उसे सिद्धारत की जरूरत नहीं होती तो उसने अभी तक गौरी को गलती राते से चुआ तक नहीं था तो क्या वो बदल चुका था वे लोग गाउं की गलियों से होते हुए गूमते गूमते हवेली की तरफ चले गे तब गौरी ने शिकर चका मुझे लगता है तुम्हारे लिए यहां पर हवेली में आना जाना कोई आना मुझसे कहीं ज्यादा ताकतवर है यहां तक की मेरे आका से भी अब अगर तुमने ये बात छेड़ी दिये तो चलो मैं तुम्हें बता देता हूं कि सिध्धार्त को हमने जिन्दा इसलिए छोड़ दिया है क्योंकि वो हवेली में हमारे लिए कुछ काम कर सकता है तो क कहते हुए शिकर एक बार फिर से हसने लगता है उसकी ये बात सुनकर गौरी जबरन उससे रूटने का नाटक करने लगती जिस पर उसने गौरी को मनाते हुए कहा अरे गुस्सा मत करो मैं तो सही कह रहा हूं इंसानों को औरतों के नकरे जिलने पड़ते हैं शुक्र है हमा सानिया के साथ सिधार्थ को देखकर हैरान हो रहे थे लोग आपस में बाते करने लगे थे कि लगता है इन शहर के लोगों में कोई मान मर्यादा होती नहीं देखो कैसे बेशर्मों की तरह गहर मर्द और आरत के साथ गूंग रहे हैं गेस्ट हाउस में सिधार्थ सानिया को अपनी बाहों में भर की है, उसकी प्यास को और भी ज़्यादा बढ़ाने लगा। उसने सानिया से पूछा, ऐसी क्या वज़ा है जो तुम विरान कड़के इस गैस हाउस में चली आई। ये तो मैं जानता हूँ कि तुमें किसी से कोई खतरा नहीं है और तुम कहीं भी आ जा सकती हो, लेकिन डर तो हर किसी को किसी ने किसी चीज़ से लगते हैं, चाहे वो इनसान हो या शैतान। सानिया ने उसे बताया कि वो जो कह रहा है वो बिल्कुल सही बात है और डर उन्हें भी लगता है। इसलिए तो उन्हें उनके आका नहां बेजा हैं और काया कि सिध्धार्थ की मदद से तुम अपने मकसद में काम्याब हो सकते हो। अगर तुम सचमुच मुझे इतना पस बस यूही कह रही थी। सानिया के इतना कहते ही सिध्धार्थ ने भी उस पिशाचनी का फाइदा उठाने की बात सूची और उससे कहा। तुम तो एक पिशाचनी हो। तुम्हें विरान कड़के भूतों से तो डरने की कोई जरूरत नहीं होगी। तो क्या तुम हवेली मे सिध्धार्थ ने पूछा। लेकिन सानिया ने जवाब दिया। नहीं उस हवेली में तो मैं तुम्हारी कोई मदद नहीं कर पाऊंगी। ये बात सच है कि मुझे हवेली के भूतों से डर नहीं क्योंकि मैं खुद भी एक भूत हूं। लेकि उस हवेली पर भूतों की हुक की गई। इसलिए हमें हुकुम मिला है कि हम तुम्हारी मदद से अपना काम पूरा करें। उसने बताया कि उन्होंने सिध्धार्थ को डरा कर देख लिया। लेकिन वो फिर भी उनके काबू में नहीं आया। फिर उन्होंने उसे अपने जैसा बनाना शुरू कर दिया। क् एक तरफ सिध्धार्थ तो दूसरी तरफ गौरी। धीरे धीरे उन पिशाचों को अपने वश में करके उनसे उनके गेस्ट हाउस में आने का राज उगलवाना चाह रहे थे। वे लोग काफियत तक कामयाब भी हो गए थे। सानिया ने सिध्धार्थ को बताया कि सिर्फ वे लोग ही नहीं बलकि दुनिया भर के बहुत से पिशाच और भूत हवेली से उस कीमती चीज़ को हासिल करने की कोशिश करते आएं। लेकिन अब तक कोई कामयाब नहीं हो पाया। उसने सिध्धार्थ को बताया कि अगर वे लोग यहां नहीं आते तो सिध्धार्थ से यह काम करवाने के लिए कोई दूसरा पिशाच आगया होता है। सिध्धार्थ ने उससे पूछा लेकिन वो उन लोगों के लिए यह सब कुछ करेगा क्यों। अगर उसका कोई फायदा नहीं होगा तो तो अपनी जान को क्यों जोकि मिल डालेगा। इस पर सानिया ने बता होगे तो उसके बात सानिया उससे सच छुपा नहीं पाई। और उसने सिध्धार्थ से कहा कि दरसल यह सब कुछ एक तलवार के लिए हो रहा है। हवेली में कहीं एक बहुत शानदार और बेशकिमती तलवार है। वो तलवार सिर्फ शैटानों के काम की है। अगर वो उन मदद करने से कोई परेज नहीं है। यहां गेस्ट हाउस में सिध्धार्थ और सानिया के बीच एक सौधा तैह हो चुका था। वही दूसरी तरफ शिखर ने गौरी को अभी भी सारी हकीकत नहीं बताई थी। यह बहुत हैरानी की बात थी कि वो दोनों फिशाच जो अभी और सिध्धार्थ उनकी मदद करने के लिए तैयार हो जाए। अब गेस्ट हाउस में ऐसी कोई परिशानी नहीं रह गई थी। शाम का वक्त हो गया था और सभी गेस्ट हाउस में खाना खा रहे थे। रात होने से पहले सिध्धार्थ के लिए खाना खा लेना जरूरी अब ही लोग जल्दी जल्दी खाना खाने लगे थे ना तो उन में से कोई हवेली गया था और ना ही आज गेस्ट हाउस में ऐसी कोई बुरी खटना गटी थी तो क्या रात भी ऐसे ही चैन से गुजर जाने वाली थी अब क्या होने वाला था यही कि सिध्धार्थ उन मिल जाएंगे नहीं यह सब कुछ एक कल्पना भर थी असलियत तो इससे भोसुदूर थी गेस्ट हाउस में तो बुरा कुछ भी नहीं हुआ था लेकिन गाउं में आज तीन घरों में आग लगा दी गई थी और गाउं से चार लोगों को अगवा कर लिया गया था कमाल की बात तो यह थी कि गाउंवालों को बहुत से गोडों की वाद सुनाई दी थी और गोडों के कदमों से धूल भी उड़ रही थी पर उन्हें अब तक कुछ दिखाई नहीं दिया जब तक उन लोगों ने इनके घरों में आग नहीं लगा दी थी हाँ गाउं के मुक्या और कुछ लोगों ने दिखा कि काले कपड़ों में डाकों की तरह आए उन लोगों ने अपने सरदार के कहने पर आग लगा दी जब धूल का गुबार और आग का धुआ हटा तो गाउंवालों को उन खतरनाक लोगों के चेहरे दिखाए दिए डर और खाफ का एक ऐसा मनजर बना दिया कि थोड़ी दिर पहले जो गाउंवाले डाकों का सामना करने के लिए घर से निकले थे उनके पैर जैसे जमीन में ही दस गह थे हाथ धर धर कापने लगे और किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं की अपने घर के अंदर सोरे लोगों को आग लगने से पहले बहार निकालने के लिए ले जा सके इसके अलावा वे डाको अलग अलग घर के चार लोगों को अपने साथ अ पहुक्तुदूबीर चैना था, कि उन लोगों के इनसानों की तरह कुछ भी नहीं था। उनमें से कुछ के कंदों पर तो सिर भी नहीं थे। अब यह नई बला क्या थी। कौन थे वे डाकू। अगर वे इनसान नहीं थे, तो फिर डाकू बनकर क्यूं आए थे। उन्होंने गाउं के घरों में आग क्यों लगाई और लोगों को अगवा क्यों किया ये सब कुछ विरान गड़ में ही क्यों हो रहा था जानने के लिए सुनते रहिए